अमरीता अरोरा को आखिर कौन नहीं जानता होगा अमरीता अरोरा और कोई नहीं बलकि मलाइका अरोरा की सगी छोटी बहान है या भोलीवूड इंडस्टी की खुबसूरत मूवी एक्टरस है इन्होंने कई सारी भोलीवूड मूवी में भी काम किया है और लोगों के दिलों में अपनी अलग पाचान बनाई है अमरिता अपनी विवादित फिल्म गल्फ्रेंड में बॉल्ड इमेज के लिए जाने जाती है चलि आज हम इस खुबसूरत एक्टरस अमरिता अरोडा के जीवन से परिचे कराते हैं अमरिता अरोडा का जन 31 जनवर 1981 को मुंबई महराज सहर में हुआ था इनका पिता का नाम अनिल अरोडा है या पंजाली परिवार से तालुख रखते हैं और इनकी मा का नाम जोईस पोली कौफ है जो की एक मलियाली परिवार से सम्मन्द रखती है इसके अलावा अमरिता के पती का नाम सकील लादाख है इनके दो बेटे भी हैं जिनका नाम रियान लादाख और अन्जान लादाख है अन्जान का जन 25 अक्टवर 2010 को हुआ और रियान का जन 20 अक्टवर 2012 को हुआ जब यह छे साल की थी तब इनके माता और पिता तलाक हो गया और अपने माँ और बहन मलाइका अरोरा के साथ चेबूर चली गई इनकी माँ जोएस पॉली कोफ एक मल्याली कैथलिक और इनके पिता सीमा वर्ती सार फर्जी कल के निवासी थे जो मर्चड निवाई में काम करती थे अमरिता अलोरा की सीचा की बात किया जाए तो इन्होंने अपनी सीचा शेबूर के स्वामी विवेक अनन्द स्कूल से फूरी की अमरिता की मौसी कैस पॉली कॉप मुंबई के स्कूल पर रही है इनकी करियर की बात किया जाए तो इनकी पहली मूवी तुहर दू में एक्टर फरीदिन खान के साथ कितने दूर कितने पास से की थी लेकिन इनकी पहली मूवी काफी फ्लोप रही और लोगों को जादा पसंद नहीं आए इसके बाद इनकी पहली फिलिम हीट हुई सुलिस्टियक चेक वार जुनिगी बार प्रेसरावर के साथ आवारा पगला तिवानेक